अगर आप सार्वजनिक पदों पे हैं, मसलन सांसद हो, मंत्री हो, विधायक हो, तो क्या किसी भी बयान को गैर जिम्मेदार तरीके से बोलने की इजाज़त है? हाँ या ना? सुप्रीम कोर्ट ने दरअसल इसी पे कल एक फैसला सुनाया है। मसला azam khan के बयान का था। azam khan ने बुलंदशहर मामले में एक ऐसा बयान दिया था जिसको लेके सुप्रीम कोर्ट के सामने कई सारे सवाल आए थे और सुप्रीम कोर्ट ने इन्हीं सवालों पर अपना फैसला सुनाया है। दरअसल सार्वजनिक पदों पर बैठे मंत्री, सांसद और विधायकों के गैर जिम्मेदार बयान के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कल एक अहम फैसला सुनाया है। पांच जजों की बेंच ने चार एक के बहुमत से अपने फैसले में साफ कहा है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर संविधान के अनुच्छेद 19(2 में दी गई शर्तों के अलावा अतिरिक्त प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। यानी जो मंत्री हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, जो 19(2 के तहत जो चीज़ें कही गई हैं उसके अतिरिक्त उन पे कोई और प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। जस्टिस एस ए नज़ीर की अध्यक्षता वाली बेंच ने अपने फैसले में साफ-साफ कहा है कि वैसे मामलों में अतिरिक्त एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 19(2 के अतिरिक्त इस तरह की चीज़ों पर फैसला नहीं लिया जा सकता। उन्होंने अपने फैसले में कहा कि राजनीतिक पार्टियों को अपने सदस्यों के भाषण पर कंट्रोल करना चाहिए, लेकिन एक फैसला जस्टिस एन वी नागरत्ना का भी था, उन्होंने डिसेंट जजमेंट दिया था। उन्होंने कहा कि अपने फैसले में राजनीतिक पार्टियों को अपने सदस्यों के भाषण पर कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि hate speech संविधान के मूलभूत मूल्यों पर हमला करता है। इस बात, इसके बाद फिर भी चूंकि वो उनका डिसेंट, अ, डिसीजन था, वो उनका डिसीजन को यहाँ माना नहीं गया क्योंकि चार जजों ने, अ, अलग फैसला सुनाया था। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने चार सवालों का कुल जवाब दिया है। सवाल नंबर एक, क्या अनुच्छेद 19(1 के तहत विचार अभिव्यक्ति की आज़ादी और अनुच्छेद 19(2 के तहत वाजिब रोक के अलावा सार्वजनिक पद पर बैठे व्यक्तियों के अतिरिक्त प्रति-, पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाया जा सकता है? अगर हाँ, तो वह किस हद तक हो? सुप्रीम कोर्ट ने अपने जवाब में कहा, शीर्ष अदालत ने कहा कि अभिव्यक्ति की आज़ादी पर नियंत्रण के लिए अनुच्छेद 19(2 ही पर्याप्त है। अनुच्छेद 19(2 में दिए गए नियंत्रणों के अलावा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर अतिरिक्त प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। शीर्ष अदालत के पास दूसरा सवाल था कि अनुच्छेद 21 को राज्य के तहत शामिल न किए गए शख्स या प्राइवेट संस्थान के खिलाफ क्या लागू किया जा सकता है? इस पे भी सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि राज्य या उसके तंत्र के अलावा भी व्यक्ति के खिलाफ अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 21 के मौलिक अधिकार को लागू किया जा सकता है। यानी दो सवालों के सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ जवाब दिए। तीसरा सवाल था, अगर मामला उच्च पद पर बैठे व्यक्ति से संबंधित हो तो क्या अतिरिक्त प्रतिबंध हो सकता है? इस पर शीर्ष अदालत ने अपने फैसले में कहा कि किसी सार्वजनिक पद पर बैठे व्यक्ति के लिए पहले से तय प्रतिबंध के अलावा अन्य तरह के प्रतिबंध लागू नहीं किए जा सकते। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा है कि मंत्री के बयान अगर सरकार के फेवर का ही क्यों न हो, उसे परोक्ष तौर पर सरकार के साथ नहीं जोड़ा जा सकता है। चौथा और जो आखिरी सवाल सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में देखा, क्या मंत्री के बयान के खिलाफ संवैधानिक उल्लंघन मानकर कार्रवाई की जा सकती है? इस पर शीर्ष अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि मंत्री का बयान अगर संविधान के भाग तीन में मिले अधिकार से अलग हो तो उसे संवैधानिक अधिकार का उल्लंघन नहीं मान सकते हैं और न ही उसके खिलाफ संविधान के उस उस बयान को संविधान के खिलाफ मानकर कोई कार्रवाई हो सकती है। उस बयान पे अगर अधिकारी कोई कार्रवाई करता है या कार्रवाई करने से मना करता है जिसे किसी नागरिक को नुकसान होता हो तो वहाँ कार्रवाई हो सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इन चार बड़े अहम सवालों पे काफ़ी डिटेल फैसला दिया और जो उसके सामने मौलिक आ, बोलने की जो आज़ादी की बात को लेके जो सवाल उठाए गए थे उस पे शीर्ष अदालत ने ये बहुत ही अहम फैसला दिया। NBT ऑनलाइन पे फिलहाल इतना ही। नमस्कार।